हेलो एवरीवन दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Natural Life में। दोस्तों, एक छोटे से फैब्रिक से आज बहुत ही प्यारा सा डीआईवाई मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ और इस फैब्रिक का मेज़रमेंट है 11 बाय 8 इंच। अब इसी के साइज़ का मैंने फोम लिया है और नीचे अस्तर लिया है और इसके ऊपर हमें इस तरीके से सीधी और तिरछी सिलाइयाँ लगाकर क्विल्ट बनाने हैं। तो सबसे पहले मैं चारों ओर इसमें सिलाई कर रही हूँ। इस तरीके के फैब्रिक अक्सर हमारे पास छोटे से कोई सुंदर से पड़े हुए होते हैं। अगर आपके पास भी है तो आप उसका इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब साइड से जो भी एक्स्ट्रा था उसे मैंने कट कर दिया है और ये देखिए क्विल्ट करके इस पीस को मैंने रेडी कर लिया है। अब इसे मैं इस तरीके से फोल्ड करूँगी और वन इंच पर मार्क कर लूँगी और यहाँ पर हमें राउंड शेप देना है। राउंड शेप देने के बाद मैं इसे कट कर लूँगी और इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और सेकंड साइड पर भी हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ये इस तरीके का हमें एक पीस मिल जाएगा। अब मैंने 11 बाय 8 इंच का एक और फैब्रिक लिया है। ये मैंने नॉन वोवन का यूज़ किया है। आप कोई भी हार्ड थोड़ा सा सख्त फैब्रिक ले सकते हैं या फिर आप शॉपिंग बैग का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस जो हमारा मेन फैब्रिक था उसमें हम सेंटर निकालेंगे और इस फैब्रिक को मिडल में सेंटर निकाल कर अटैच करेंगे। तो ये देखिए, ये इस तरीके से मैंने अटैच कर लिया है। अब साइड से भी सिलाई करके इसे हम फिक्स कर लेंगे। तो ये मैंने चारों साइड सिलाई करके इसे फिक्स कर लिया है। अब इसे अच्छे से फिनिशिंग देने के लिए साइड से जो भी एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर देंगे। तो ये देखिए, हमारे इस तरीके से पॉकेट बनकर रेडी हो जाएँगे। अब मैंने ली है दो स्ट्रिप जो है नाइन बाई टू इंच की, क्योंकि ये बचा हुआ फैब्रिक था मेरा ब्लाउज पीस का, तो बहुत ही कम फैब्रिक था, तो जो भी फैब्रिक है उसका मैंने इस्तेमाल किया है। तो ये स्ट्रिप हमारी रेडी हो चुकी है। इसे देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पर अटैच कर लूँगी। तो ये देखिए दोनों साइड मेरी स्ट्रिप अटैच हो चुकी है। अब मैंने एक ज़िप ली है और ज़िप में दोनों साइड से रनर ऐड करूँगी। अब ये जो ज़िप है इसका मेज़रमेंट है सेवनटीन इंच और ये आपको इस तरीके से मेज़रमेंट निकालना है। देखिए जो सेंटर है वहाँ पर मैंने मार्क किया और एक साइड से जो भी हमारा मेज़रमेंट लेंगे तो टोटल होगा, उतनी हमें ज़िप लेनी है। तो ये देखिए ज़िप को हम यहाँ पर एक साइड पर इस तरीके से अटैच करना स्टार्ट करेंगे और पूरे सर्कल में लगाते हुए जो सेकंड इसका सेंटर है वहाँ तक अटैच करेंगे। अगर एक्स्ट्रा हो रही है तो आपको इस तरीके से इसे कट कर लेना है। अब देखिए इस तरीके से इसे हम टर्न करेंगे और जो कपड़ा है उसके सेकंड साइड पर भी ज़िप को अटैच कर लेंगे।
कई सारे फ्रेंड्स बोलते हैं कि हमसे नहीं हो पाता है। सो गाइस, एक बार में नहीं होता है। अगर आपको पसंद है काम ये करना तो आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो बहुत ही अच्छे से आपसे भी हो जाएगा। अब मैंने फैब्रिक से और एक पट्टी कर ली है, मतलब कि क्रॉस पट्टी कट की है और इस पट्टी को हम यहाँ पर इस तरीके से अटैच करेंगे। ये देखिए, पट्टी को मैं अंदर की साइड से, मतलब जो रॉन्ग साइड है वहाँ से अटैच कर रही हूँ। इस तरीके से पूरे राउंड में हम पट्टी को अटैच कर लेंगे। जो भी रफ एजेस इसके बाहर देख रहे दिख रहे हैं वो सभी पर। तो ये देखिए, मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। जो भी एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर देंगे और इसे हम इस तरीके से राइट साइड पर टर्न करेंगे। राइट साइड पर इसे इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे और ऊपर हमें यहाँ सिलाई कर लेनी है। सो फ्रेंड्स, बचे हुए कपड़े का इस्तेमाल करके आप बहुत ही प्यारा सा और यूज़फुल डीआईवाई बना सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये देखिए, बहुत ही आसान तरीके से और थोड़े से कपड़े से ये हमारा तीन पॉकेट वाला बैग बनकर रेडी है। सो गाइज़, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग और यूज़फुल वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए जय भारत।